तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूं कि देखिए, जब से छत्तीसगढ़ में जो है आरक्षण का मामला जारी हुआ है तब से बहुत से भर्ती परीक्षा है और वो भर्ती परीक्षा नहीं आ पा रही हैं। और इस वक्त की सबसे बड़ी गुड न्यूज़ जो है, पॉजिटिव न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी स्टूडेंट को मैं बता देना चाहता हूँ। गुड न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ जो है इस समय निकल कर आ चुका है। सरकार ने 50% रोस्टर का सभी विभागों को दिया दिशा निर्देश। अब आएगा जो है छत्तीसगढ़ में CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिजल्ट और इसी के साथ जो है छत्तीसगढ़ में शिक्षक के बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर नोटिफिकेशन। जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे कि आखिरकार कब जो है छत्तीसगढ़ में नई भर्ती, कब जो है छत्तीसगढ़ में नई वैकेंसी जो है, कब नई अपडेट जो है निकल कर आएगा। लेकिन फाइनली आप सभी स्टूडेंट के लिए ये नई अपडेट जो है, नई खुशखबरी, नए अपॉर्चुनिटीज़ आप सभी स्टूडेंट के बीच में निकल कर आ रहे हैं आरक्षण मामले के बीच में। देखिए, CGPSC peon भर्ती परीक्षा की बात करें तो 25 सितंबर को आप लोगों का छत्तीसगढ़ में CGPSC peon भर्ती परीक्षा का एग्ज़ाम्स हुआ था, लेकिन अभी तक जो है आपका छः महीने भी छः महीने का समय जो है बीत चुका है, लेकिन ऐसे में जो है CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जो है नहीं आ पा रहा है। और, और सभी स्टूडेंट इसी आस में है, इसी इंतज़ार में है कि कब जो है छत्तीसगढ़ में CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जो है हम सभी को देखने को मिले, जिसके वजह से जितने भी स्टूडेंट एग्ज़ाम दिया था वो सभी स्टूडेंट हताश, परेशान और नाराज़ नाराज़ नज़र आ रहे हैं। और उनका सिर्फ एक ही कहना, उनका सिर्फ एक ही मांग है कि आखिरकार कब जो है छत्तीसगढ़ में CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट निकल कर आए और हम जो है किस तरीके से आवेदन कर सकते हैं, हम जो है किस तरीके से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आप ऐसे हर एक स्टूडेंट यही सोच रहे हैं, लेकिन अब आप सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ कि बस थोड़ा सा टाइम और फिर आप लोगों के लिए CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जो है निकल कर आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है आ जाएगा। बस जिस तरीके से आप तैयारी कर रहे हैं बस उसी तरीके से तैयारी करना, उसी तरीके से मेहनत करना। अगर आपने अच्छे से तैयारी कर लिया, अगर आपने अच्छे से मेहनत कर लिया, आपका सिलेक्शन जो है पक्का है, आपका सिलेक्शन जो है डेफिनेटली अवश्य रूप से हो पाएगा। तो CGPSC peon भर्ती परीक्षा का रिज़ल्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, आपको बताना चाहता हूँ कि सिर्फ फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट आरक्षण के अनुसार ही भर्ती होना है और पचास परसेंट आरक्षण के अनुसार ही छत्तीसगढ़ में जितनी भी भर्ती परीक्षा है वो सभी भर्ती परीक्षा जो है निकाले जाएंगे। तो बिल्कुल भी आप लोगों को परेशान होने की, आप लोगों को टेंशन लेने की, घबराने की बिल्कुल कोई भी बात नहीं है। और सरकार ने पचास परसेंट रोस्टर का सभी विभागों को दिशा निर्देश भी दे दिया है। तो उसी के साथ CGPSC peon भर्ती परीक्षा रिजल्ट और टीचर्स के शिक्षक के बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर भी भर्ती जो है आप लोगों का होने वाला है और काफ़ी महत्वपूर्ण जो है नई अपडेट्स हैं। तो आपको यही बोलना चाहता हूँ, तैयारी आपको अच्छे से करना है। देखिए, प्यून भर्ती परीक्षा का तो रिजल्ट आएगा ही, इसके साथ जो शिक्षक के पोस्ट हैं, टीचर्स के बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर भर्ती होना, इस एग्ज़ाम्स की तैयारी, इसके प्रिपरेशन आप जो है अच्छे से कर सकते हैं। अगर आप अच्छे से तैयारी कर लिया आपने तो आपका सिलेक्शन जो है पक्का है, आपका सिलेक्शन जो है डेफिनेटली हो पाएगा।
देखिए, आपको बता दूं टीचर्स का इस समय जो है छत्तीसगढ़ में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है और एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में भर्तियाँ अपडेट्स आप सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है। आप सभी स्टूडेंट के लिए अपडेट जो है निकल कर आने वाला है। बस आपको अपना तैयारी करना रहता है, आपको मेहनत करना होता है। देखिए, आपको अगर बार बार नाकामयाबी मिले, अगर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, आपको बार बार ज़िंदगी में असफल हो रहे हैं, आपको किसी भी तरह से सक्सेस, कामयाबी, सफलता नहीं मिल पा रही, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप में कुछ कमी है। वो बस वक्त रहता है कि कभी कभार हम कितना भी मेहनत कर ले लेकिन हमें रिज़ल्ट अच्छे से नहीं मिलता। लेकिन इससे क्या हम मेहनत करना छोड़ दें? क्या हम मेहनत करना नहीं छोड़ सकते ना? तो ठीक इसी तरह से आप भी अपना पढ़ाई करना, प्रिपरेशन करना, हार्डवर्क करना बिल्कुल भी मत छोड़िए। आज नहीं तो कल आपके, आपका संघर्ष, आपका स्ट्रगल, आपका मेहनत, आपका एफर्ट जो है अवश्य रूप से रंग लाएगा और आपको कामयाबी और आपको सक्सेस जो है अवश्य रूप से मिलेगा। जितना तुम मेहनत करोगे उतना तुम्हारे लिए बेनिफिट्स होगा, उतना ही अधिक तुम्हें फ़ायदा मिलने वाला है। तो बिल्कुल भी ये मत सोचना कि मुझे सफलता नहीं मिल पा रही है तो शायद मेरे अंदर ही कुछ कमी होगी, कुछ प्रॉब्लम्स होगी। नहीं, देखिए, ज़िंदगी में सफल इंसान वही बनता है, ज़िंदगी में आगे वही बढ़ता है जो बार बार असफल होते हैं और फिर से वो हार नहीं मानते, फिर से उठ कर जो है खड़ा होते हैं, फिर से उसी एफर्ट के साथ, उसी जोश जुनून के साथ, उसी एनर्जी के साथ जो है फिर से, और वो गिव अप कभी भी नहीं करते। वो लगातार मेहनत करने में विश्वास करते हैं और उसी एनर्जी के साथ वो फिर से मेहनत करते हैं। तो इसी तरीके से आपको जो फिर से मेहनत करना है। आपको ये नहीं सोचना है कि यार मुझे कामयाबी नहीं मिल पा रहा तो छोड़ देता हूँ, ऐसा नहीं। आपको लगे रहना उस काम में, एक दिन तो आएगा, एक दिन तो वो समय आएगा जब आपका दिन बदल जाएगा और आपका टाइम आ जाएगा। तो अपना टाइम लाने के लिए आपको जो है मेहनत करना होगा, उस टाइम को लाने के लिए तैयारी करना होगा। तो ज़िंदगी में जितना हो सके मेहनत करो, जितना हो सके तैयारी करो। अच्छे से तैयारी करोगे, अच्छे से मेहनत करोगे तो आपको कामयाबी मिलेगा। अच्छे से तैयारी करोगे तो आपकी ज़िंदगी में आप जो है आगे बढ़ पाएंगे और कोई भी दिक्कत, कोई भी प्रॉब्लम्स, कोई भी परेशानी जो है फेस करना बिल्कुल भी आपको नहीं पड़ेगा। तो छत्तीसगढ़ में आरक्षण का मामला है और 50% आरक्षण रोस्टर के अनुसार जो है नई भर्ती जो है होने के आसार जो है दिख रहा है, नज़र आ रहा है। और इस वक्त की बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। और आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि इसी तरह से छत्तीसगढ़ में नई नई भर्ती, नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज, नए नए अपडेट्स आप सभी स्टूडेंट के लिए एक के बाद एक जो है निकल कर आते जाएंगे। बस आपको अपना तैयारी अच्छे से रखना है, अपने आपको अपना पढ़ाई जो अच्छे से करना है, तैयारी करना बिल्कुल नहीं भूलना। जितना तुम मेहनत करोगे, जितना आप तैयारी करोगे, जितना एफर्ट लगाओगे, जितना एनर्जी के साथ, हार्डवर्क के साथ तैयारी करोगे, उतना ही तुम्हें बेस्ट रिजल्ट जो है मिलने वाला है। और कामयाबी, सक्सेस, प्रसिद्धि आपको तभी मिलेगी जब नेवर गिव अप। आपको लगातार मेहनत करते रहना और आपको कभी भी जो है गिव अप नहीं करना। आपके डिक्शनरी में नहीं होना चाहिए गिव अप का। तो ज़िंदगी में कभी भी गिव अप करने की बिल्कुल मत सोचना।
हर वक्त तो मेहनत करते रहो, हर वक्त जो है तैयारी करते रहो। सफलता आज नहीं तो कल, कामयाबी आज नहीं तो कल आपको ज़रूर मिलेगी। बस उस कामयाबी को, उस सफलता को पाने के लिए हमें मेहनत करना होगा। मेहनत करने के अलावा हम कर भी क्या सकते हैं? मेहनत करेंगे तभी तभी हम कामयाब हो पाएंगे। मेहनत करेंगे तभी हमें सक्सेस मिलेगा, मेहनत करेंगे तभी हमें कामयाबी जो है हासिल हो पाएगा। तो जितना हो सके कामयाबी को पाने के लिए, सक्सेस को पाने के लिए आपको मेहनत करना होगा, आपको तैयारी करना होगा। बस तैयारी करते रहो। प्लीज़ वीडियो से अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए। एंड वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली में, दोस्तों में शेयर कीजिए। सो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट को बोलना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ, एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में नए नए सुनहरे अवसर, नए नए अपॉर्चुनिटीज़, नए नए भर्ती आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है होने वाला। बस जितना हो सके तुम मेहनत करो, जितना हो सके तुम तैयारी करो। तैयारी अच्छे से करोगे, मेहनत अच्छे से करोगे, एक दिन वो समय आएगा जब तुम्हारी ज़िंदगी जो है बदल जाएगा। तो उस एक दिन की ज़िंदगी को, उसे ज़िंदगी को वापस से जीने के लिए, उस ज़िंदगी में, उस जोन में आने के लिए आपको लगातार मेहनत करते रहना। कोई कितना भी कहे कि तुमसे ना हो पाएगा, तुम नहीं कर पाओगे, तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकते, तुम आगे नहीं बढ़ पाओगे, तो आपको लोगों की बातों को इग्नोर करना है। आपको लोगों की बातों पर जो है बिल्कुल भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। उन लोगों को जो है इग्नोर करना है। आपको पता है कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो कभी भी ये, ये मत सोचो कि मैं कुछ नहीं कर सकता, आप बहुत कुछ कर सकते हो और अपनी ज़िंदगी में आप ज़रूर आगे बढ़ पाओगे।